नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिर परिचे दोस्तों पस्तित हूं आप सभी की सिवा में एक ब्यादी महतोपून जानकारी को लेकर के जिहां रात को सोते वक्त भूनी हुई दो लोंग खाने से जो होगा आपने कफी सपने में नहीं सोचा होगा ये है आज का हमारा ऐसे भी कम ही ध्यान दे पाते हैं जिससे हमारा स्वास्त काफी कमजोर रहता है या हमें कई प्रकार की बिमारियां होती रहती हैं जिसके लिए हम कई प्रकार की दवाओं का सेवन भी करते हैं जिससे हमें आर्थिक नुकसान काफी होता है लोंग तो आप सभी ने देखी हो अगर आप वह उपाई करते हैं तो आपको काफी समस्याओं से छुटकारा मिल जाएगा अगर आप रात को सोते वक्त दो या तिन लोंग अंगारों पर सेख कर अर्थात भून कर खाएंगे तो इससे आपको काफी फायदा होगा ध्यान रहे जादा देर अंगारे पर रखने स यह जल जाएगी एवं इसके ओशर्धियगून खत्म हो जाएंगे नश्ट हो जाएंगे असली लोंग की सबसे पहले पहचान जालनेते हैं दुकानधार बेचने वाले लोंग में तेल निकला हुआ लोंग मिला देते हैं अगर लोंग में जुर्यां पड़ी हो तो समझें क यह तेल निकाली हुई लोंग है उसे ना खरीदें लोंग से बहुत सी प्राकृतिक और शधियां बनती हैं आज हम आपको बताएंगे कि एक लोंग कितना कमाल का होता है आए जानते हैं लोंग के फायदों के बारे में रात को लोंग से होने वाले साथ फायदे श्वसं संक आपका पास के एक टुकडे की सहायता से थोड़ा सा लोंग का तेल या भूना हुआ लोंग का चुन पीडा दायक दाथ या अपने मसुड़ों पर लगा कर दर्द को कम कर सकते हैं इसके अलाबा यह संक्रमर को ही कम करेगा सुजन को ये कम करता है पीडा दायक मांस पेश्य की मालिश के लिए लोंग तेल का उप्योग करें इससे आपको जल्द ही आराम हो जाएगा घावों का इलाज करें लोंग बहुत तिब्र होता है घाव के इलाज के लिए जैतुन के तेल में थोड़ा सा लोंग का तेल मिला कर घाव पर लगाएं यह घाव को ठीक करने में परेशान कर सकता है खासी जुकाम जिहां अगर आप इस प्रकार इसका सेवन करते हैं तो आपको कभी भी खासी जुकाम जैसी तकलीफ नहीं होगी साथ ही अगर आपको सर्दी जुकाम है तो भी आप इसका सेवन कर सकते हैं क्योंकि इसके अंदर इजिनाल नामक पदार्थ पाया जाता है जो हमारे शरीर को गर्म करता है जिससे हमारी सर्दी जुकाम ठीक हो जाती है एसीडिटी या कोई पेट संबंधी बीमारी अगर आपको एसीडिटी या कोई पेट संबंधी बीमारी है तो इस प्रकार लॉंग का सेवन करने से यह पून तया ठीक हो जाएगी प प्रति दिन सुबह उठने के पास चाथ दो या तिन लोंग का सेवन काफी लाब दायक होता है। सेंधा नमक मिला करके रख लीजिए इस मिश्रन को एक स्टील के बरतन में रखकर उपर से निम्बू का रस डाल दीजिए। जब यह सक्त हो जाए तब इसे चाया में सुखा कर पांच पांच ग्राम के मातरा में भोजन के बाद सुबह और शाम को पानी के साथ लीजिए। आपको लाव होगा गठिया रोग में लॉंग भूना हुआ सुहागा एलूवा एवं काली मिर्च पांच पांच ग्राम इन सभी को कूट करके पीस लें और घीगवार के रस में मिला करके चने के आकार के बराबर की गोलियां बनाकर चाया में सुखा लें उसके बाद एक ग कोली सुभ शाम लेने से गठिया का रोग नश्ट हो जाता है चकर अगर आपको आ रहा है तो सबसे पहले दो लॉंग लें और इन लॉंगों को दो कप पानी में डाल कर उबालने फिर इस पानी को ठंड़ा करके चकर आने वाले रोगी को पिलाने से चकर आना बंद हो जाता है साइटीका में लॉंग के तेल से पैरों पर मारिश करने से साइटीका का दर्द खत्म हो जाता है टॉंसिल का बढ़ना एक पान का पत्ता दो लॉंग आधा चमच मुलेथी चार दाने पीपर मेंट के एक गलास पानी में मिला करके काढ़ा बना कर पीना चाहिए टॉंसिल जाता है दान्तो में अगर दर्द हो रहा है तो पांच गराम निमबु के रस में तीन लॉंग को पीस कर मिला ले इसे दातों पर मले और खोखल में लगाए इससे दान्तों का दर्द नश्ट हो जाता है दमा या श्वास रोग में दो लॉंग को एक했던 50 میली लिटर पानी में उबाले और इस पानी को थोड़ी सी मातरा में पीने से अस्थमा और श्वास का रुकना खत्म हो जाता है। पानी से खाना खाने के बाद खुराक के रूप में आपको लाव होगा। अगर आपको कमर दर्द है तो लोग के तेल की मालिश करने से कमर दर्द के अलावा अन्य अंगू का दर्द भी मिट जाता है। इसके तेल की मालिश नहाने से पहले करनी चाहिए ताकि आप नहा करके फ्रेश हो सके जिहां दोस्तों तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुरते हैं को और बेहदी महतो पूर्ण जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों